कि 10 वसम्टियों कि 6ुस्ट है तो हम लोगोंने आभी डेच्टल एक्जीशन सिस्टम में एनलोग, डाटा एक्जीशन सिस्टम देखा और इसी का एक अगला टॉपिक है में युणिट में वह दोनुट जो लोग डायस हो गया और डिज्टल डायस हो गया उसमें हम लोग कंपोनेंट में देख रहे थे हमारा मल्टी प्लेक्सर था तो चलिया यह मल्टी प्लेक्सर से आते हैं तो यह किस तरह से में बताता है कि मुल्टी प्लेक्सर क्या होका होता है मतलब कि अभी से अधिक है मतलब कि more than one input को single channel के थुरू output में कम हट कर पाता है, तो चलिया यह इसके बारे में थोड़ा detail में जाने कि यह कैसे work करता है और क्या work करता है, ठीक है, तो देखिए, यह हमारा क्या है, multiplexing, multiplexing क्या है, multiplexing एक process है, जिसमें क्या होता है, multiplexer device होता है, जिसके help से, many input को एक single channel के थुरू हम लोग transfer कर सकते हैं, ठीक है, तो multiplexing is the process of sharing a single channel with more than one input, इसमें क्या होगा, input क्या होगा, one से अधिक होगा, input क्या होगा, तो one से अधिक होगा, और output क्या होगा, तो one ही होगा, और उसको हम लोग उसमें एक selector line होता है, selector line के मदद से more inputs होता है, उसमें से किसी एक का selection किया जाता है, तो उसको हम लोग detail में जानेंगे, तो जानेंगे वहाँ पे, ऐसे आप लोगोंने multiplexer तोपारे में fourth semester में digital electronics में अच्छे से आप लोगोंने जाना होगा है, तो देखें, यहाँ पे क्या हो गया, तो channel with more than one input, ठीक है, दस multiplexer accept multiple analog inputs and connect them sequentially to more measuring inputs, तो इस तरह से इसके help से हम लोग क्या करता है, multiple analog inputs को एक single channel के दुवारा हम लोग transfer कर पाते हैं, देखें, कुछ इस तरह से इसको ऐसे समझ सकते हैं, ऐसे max इसको हम लोग sort में करते हैं, multiplexer को max करते हैं, यह 1 is to 8, 1 is to 60, sorry, 8 is to 1, मतलब कि 8 input है, 1 output होगा, 16 is to 1 होता है, 16 input होगा, 1 output होगा, इस तरह से यह अलग-अलग तरह के हो सकते हैं, 2 into 1 के भी हो सकते हैं, जैसे आप लोग digital electronics में इसको अच्छे तरह से खड़ा होगा, तो यहाँ पर हम लोग इसको theoretical बे में देखेंगे, किस तरह से यह बार करता है, यह analog वाला है, time division multiplexing और frequency division multiplexing, ठीक है, तो यहाँ पर आ गया, multiplexing is a means of using the same transmission channel for transmitting, more than one quantity, more than one quantity के input को single channel transmission के द्वारा, हम लोग इसके द्वारा data को sharing करने का काउंट करते हैं, multiplexing is necessary in measurement system, हम लोग को measurement system में बहुत जगा पर ऐसा मतलब कि आप सकता पड़ता है, जरूरत पड़ता है, कि हम लोग multiplexer का use करें, तो महाँ पर यह use होता है, जब more input को एक channel के द्वारा transfer करने का आवा सकता पड़ता है, तो हम लोग multiplexer का use करते हैं, ठीक है, when the distance between transmitting point and receiving point large than, large and many quantity are to be transmit, कर रहा है कि जब transmitting और receiving का जो distance है, वो ज़्यादा हो, और input में हमको more than input हो, और हमको इसको transfer करना हो, तो उस समय हम लोग multiplexer का use करते हैं, और multiplexing process के द्वारा उस data को हम लोग transfer कर देते हैं, इस सेपरेट चैनल यूजड पोर इच क्वाइंटिटी देन दफास्ट ओक इंस्टॉलेशर मेंटेनेंस एंड प्रियोडिक रिप्लेस्मेंट विकाम्स लाज तो यह सारे देखिए इसमें क्या होता है, हम लोग का क्वाइंटिटी है, जो की ज़्यादा रहता है, एक सेपरेट जैसे हर एक एक क्वाइंटिटी के लिए एक सेपरेट चैनल को अगर हम बनाना चाहें, तो उसके लिए हम लोग को कोश्ट जो है उसका इंस्टॉलेशन का चार्ज बढ़ जाएगा, हर एक चैनल को हम कुमेंटेनेंस करने का पड़ेगा, प्रियोडिक रिप्लेश्मेंट हरे जैसे कोई पड़ थराब हो गया तो उसको हमें सब रिप्लेश करना पड़ेगा, तो यह सब झांजट आ रहा था, इसलिए हम लोग इसके जगह पे क्या कियें, इसको हम लोग फ्रिक्वेंसी सेरिंग के द्वारा भी और टाइम सेरिंग के द्वारा भी ट्रांफर कर लें जाएं, इसी के अधार पे इसके तो टाइप हैं एक हो गया Time Division Multi-Plexing TDM और एक हो गया Frequency Division Multi-Plexing FDM तो इस तरह से हम लोग आप जानेंगे टाइप आप एफ ए मल्टि-Plexing के बारे में TDM और FDM के बारे में हम लोग ने अभी तक multiplexing रहा multiplexing क्या होता है क्या नहीं होता उसके बारे में जाना और उसके type के बारे जाना तो उसके type में दो type थे एक TDM थे और एक fdm था जिसमें से TDM के बारे में चले आई हम लोग जानते हैं तो TDM का full form होता है time division multiplexing और यह time division multiplexing हमारा बहुत ही important है मतलब कि data को transmit करने के लिए sequentially transmit करने के लिए हमारे लिए बहुत ही मत्पूर्ण है जैसे यह जो TDM है time division multiplexing है यह किसके लिए यूज होता है तो यह digital signal को मतलब कि transmit करने के लिए यूज होता है ठीक है तो यह digital signal के लिए transmit करने में यूज होता है और यह जो हमारा process है मतलब analog signal से digital signal में convert करने का जो process है वह हम लोग semester basic communication में आप लोगों ने पढ़ा होगा sampling theorem के बारे में तो sampling theorem में मैंने बताया था कि किस तरह से analog signal को discrete type signal में convert किया जाता है discreet काने का मतलब pulse के type में उसको किस तरह से convert किया जाता है तो उसी में sampling theorem आता है तो उसी को हम लोग यूज करके यहां बिगार करते हैं analog वाले को digital signal में convert कर देते हैं और उसके बाद इसके help से से उसको हम लोग transmit कर देते हैं तो चलिए यह इसके बारे में तुछ है जाने कि क्या है और यह कैसे बार करता है तो देखिए यह में लिखा जाता है यह इसका पुरा नाम क्या हो गया time division multiplexing हो गया उसके बाद है इन time division multiplexing the information from different measuring point is transmitted serially one after another on the sampled communication channel देखिए कह रहा है कि इसमें क्या होगा एक से अधि multiplexer क्या होता है multiplexer एक ऐसा मतलब कि multiplexer है एक डिवाइस और उस device के मदब से हम लोग क्या करते है वन से more input को एखी channel के द्वारा transmit करते हैं तो यह जो process है वह क्या करता है multiplexing करता है ट्रंसमीट करने का process multiplexing करता है और इसको करने वाला multiplexer करता है तो इस को हम लोग दो मेंथसे मतलब कि यूज करते हैं एक यूज करते हैं और एक फ्रिक्वैनशी डीजन मलिपिलेक्सिंग आपको इसमें कहा रहा है कि इसमें यूज को यह पॉइंट से। इसमें इसमेंगे करते हैं मेंनी मौर्ट इंपृट को एक सिंगल चैनल के दोरा ट्रांसमीट करने का आफ़ करते हैं तो इसे को हम लोग करेगा इसा नहीं कि फाले कर सकते हैं इसमें क्या कर सकते हैं और उसे होगा कीज़िव होगा सैंपल्ड क्या होगा होगा अभी मैंने ने बता है सैंपलिंग थ्योरी का इज करके एनलॉघ सिग्नल को डिज्टल में करवाट किया हुआ सिगनल होगा उसी को हम लोग यहाँ पर ट्रांसपर करें है ठीक है तो सेंपल्ड कम्मुनिकेशन चैनल फिर कहा रहा है कि दब मेजर्मेंट दब मेजर्मेंट और सेंपल्ड सिक्विएंसियाली एंड ट्रांस्मिटेड अंटिल ओल दा सेंपल्ड यह जो हमारा इनपूट होगा वह सेंपल्ड होगा और उसको लोग भी मतलब करने का कां करेंगे सिक्विएंस आप समझ रहें कि एक बाद दो आएगा दो के बाद ठीरी आएगा सीघ्य ढंक से यह चलेगा ठीक है उसकी बाद कहा रहा है कि आफ्टर दिस दर साइकिल एगें रिपिटेड और इस साइकल जैसे एक साइकल हो गया मन यह साथ इंपुट है तो वन से श्राट हुआ टू हुआ थी होगा फोर फाइव शीक्स सेवन हुआ सेवन को ट्रांस्मीट करने हुआ फिर से यह वन पर आ जागा फिर वन ओला इंपूट करेगा इस तरह से यह चलते रहेगा यह रिपीट होते रहेगा ठीक है इसमें क्या होता है अब देखिए यहां पर समझने कहा है यह समझेगा इसमें क्या करते हैं टाइम को डिवीजन कर लेते हैं है पूस पूरा साइकल कंप्लीट करने में 1 सकेंड का समय लग रहा इस एक सेकेंड को हम लोग टारा से इस से में करने में करने में वन सेकंड का टाइम लग रहा तो इसी टाइम को देख्ए अगर पूरा एक सके दिवायड हो जा रहा है तो तो हरे को पूराल एक की सांट करने में कितना समय लेगा 12 7 दलिए भाटे इन limit को ट्रांसमीट कर रहे तो 20 दोनों के बीछ सेटके गर कितना स्मॉल है बहुत बेरी सोट है तो इन दोनों के टाइम इंट्रेवल के बीच में हम किसी को सेंड नहीं कर सकते या फिर उसमें चेंजिंग नहीं कर सकते यह हैं यहां पर समझेंग वाल बात था तो वही आपका रहा है तो वन को इंट्रावल विट्विन सैंपल एक दू स्वीचिंग और मेजरीं चैनला तुन ड़ी रिभालेंट्राइन ट्रांस्मिशन चैनल्स ओन इन फिगर हम लोग इसके द्वारा क्या करते हैं स्वीचिंग करने का कांट करने का बहुत सारे यह हो सकते हैं यह सब्सक्रांस déweel स्विच के साथ तो इसी तरह से हैं यह वह स्वीच होगा क्या यह स्वीच करें इस तरह से ताइम डिवीजन मल्टिप्लेक्सिंग का यूज कर रहे हैं तो इस में देखिए यह क्या है तो यह कलाता है निस छMax कणिक्त हoga तो सेवendeu नंबर वाला सिगनल मतलब कि वे जायेगा ठीक है ुआ इसी तरह से यह क्या करेंगा एक पे आएगा और शेवे नंबर के रीचीवर से कनेक्ट gesendiene एह इंपूट इस तरह से यह चलते रहेगा और इस तरह से यह चलते जाएगा तो मतलब यह रोटेट करेगा इस तरह से तरह से हमारा इसको ध्यान में राखिएगा यह हमेशा पोश्चन सी से आते हैं टाइम डिविजन मल्टिप्लेक्सिंग और फ्रिकेंसी डिविजन मल्टिप्लेक्सिंग तो चलिए इसका एक और तरह है कि नंबर ओप मेजरिंग पॉइंट भीच मोनीटर फीचकल कुछ भी हो सकता है तो पदूसके बाद उसकों प्रक्रक्सिंग करते हैं इसके बाद उसको आंप तो चोदिगेंस करेंसे और तो उसके बाद नंबर ओप क्वाइंटिटी अब यह आइन तक जा सकता है यह नबर आपokईटिटी कितना भी लार्ज होसके इच पॉइंट इस सेकेंड नेक्ट होगा फिर थाड होगा यह मैंने अभी अभी बताया आपको यह सीरियली ढंक से कनेक्ट करने का काम करता है तो यह किस से कनेक्ट होगा तो रिसीबर वन से कनेक्ट होगा यह वाला ट्रांस्मीटर रिसीबर वाला फिकर आपको में अभी अभी मैं बताऊंगा तो उसमें आपको यह किलियर हो जाएगा कि किस तरह से एक दूसरे से कनेक्ट हो रहा ठीक है उसके बाद करने में वान बाई सेवन लग रहा तो उसी टाइम इंट्रावल में एक दूसरे से यह कनेक्ट है ठीक है इसी तरह से यह सेवन तक है तो यह सेवन तक रिसीबर से यह कनेक्ट हो जागा क्यान कि अगर हम इस काम को करते समया कर वह बहुता तो यह क्या होता है एक दुसरे से त्शुच डिस्कनेक्ट नहीं होता एसके को भी ट्राइसिंट करने का ये मतलब बहुर मेर्प चलते रहाता है तो इसी सरकिट को मतलब ही इसको रोकने के लिए इसके लिए रोकने के लिए क्या किया जाएगा तो रोकने के लिए yine अडिशनल सर्कुट का यूज किया जाता है इस डान आडिशनल सर्कुट करने का काम काने का मतलत जिस समय यहां से ट्रांस्मिट किया जाता है उसी अट टाइम में करने काम है वह कौन करेगा तो इस कोई लिए एक अडिशनल सर्कुट का है यूज क्या जाता है विस प्रकार से हम लोग कि मेख़ड के दौरा कोई भी इंपूट को हम लोग रिसीवर के पास सेंड कर सकते हैं इस तरह से हम लोग एक से अधिक इंपूट को ट्रांसमीट करने का वर्ग करते हैं तो इस तरह से हमारा टाइम डिविजन मुल्टिकलेक्षिंट समाप हुआ हां तो यहां से अभी ऑजलिए कि अभड़ के आए कि वहां चम्मिट समीट करने के लिए यूज कर रहा है यह पौइंट हैland तो यह जियात रहे और वाकी यह आपका एक दो बार वीडियो आप देखिएगा तो आपको ये समझ में आ जाएगा जैसा भी होगा जो भी परिशानी होगा कमेंट में बताईएगा टाइम मिलेगा आपको हम जरूर बताएगे तो इस तरह से हम लोगों ने टीडियम को पुरा देख लिया तो अब नेक्स्ट वीडियो में हम लोग जानेगे एप डियम के बारे में अब बने रही तब प्रिटेक्टिन लिएग के सब और वीचारा जनकारी के लिए मिलते हाँ आप लोग नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट अपडेट के साथ